आज हम बनाएंगे dum aloo बहुत ही आसानी तरीके से और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सब्जी बन करके तैयार होते हैं। तो एक बार आप इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा और रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो देख पाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सुपर टेस्टी dum aloo. तो aloo dum बनाने के लिए हम यहाँ पे 500 ग्राम आलू लिए हैं। आलू को पहले धो लिए हैं अच्छे से और फिर हम इन्हें कुकर में डाल करके एक सीटी लगाए हैं। तो मीडियम साइज का आलू है तो ज़्यादा सीटी नहीं लगाइएगा, एक सीटी ही लगाइएगा। तो एक सीटी जब लग गए थे तो आलू को हम थोड़ा सा ठंडा कर लिए हैं और आलू का जो छिलका है उसे हम निकाल देते हैं। तो सभी आलू को आपको सेम तरीके से ही छील लेना है। आलू को एक सीटी लगा देने से ऊपर का जो छिलका है इसका सॉफ्ट हो जाते हैं और ये बहुत ही आसानी से निकल आते हैं। तो आप चाहे तो बिना उबाले हुए भी आलू का दम बना सकते हैं, लेकिन उबाल दीजिएगा तो और भी ज़्यादा टेस्टी aloo dum बनता है। तो इन्हें हम छील लिए हैं, सभी आलू को सेम तरीके से छील लेंगे। तो आलू को छील करके हम तैयार कर लिए हैं। अब हम इस आलू में नाइफ या फोक से कुछ से भी थोड़ा सा आप इसमें छेद कर दीजिएगा इस तरह से, ताकि आलू का जो दम बनाएंगे, मसाला सब जो डालेंगे इसमें, तो मसाला का फ्लेवर आलू में अंदर तक बहुत ही अच्छे से चले जाएंगे और बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट aloo dum बन के तैयार होंगे। तो सभी आलू में सेम तरीके से ही आपको कर लेना है। तो आलू ऊपर से पके हुए हैं बट अंदर से ये कच्चा है, पूरा पका हुआ नहीं है। तो सभी आलू में हम छेद कर दिए हैं, इन्हें अब साइड में रख देते हैं और हम पेस्ट बना लेते हैं। तो पेस्ट में हम दो टमाटर, डेढ़ इंच अदरक का टुकड़ा लिए हैं, आठ से दस लहसुन का कली है, तीन से चार हरी मिर्च है और आठ से दस kaju लिए हैं। इन सभी का हम पेस्ट बना लेते हैं। तो यहाँ पे हम दो प्याज लिए हैं, इसका हम पेस्ट नहीं बनाएंगे, इसे महीन कट कर लेते हैं। तो प्याज को भी हम कट कर लिए हैं, साइड में रख देते हैं। अब चलिए aloo dum बनाने के प्रोसेस में चलते हैं। तो यहाँ पे हम कढ़ाई को गर्म कर लिए हैं और कढ़ाई में डाले हैं दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप जो तेल खाना पसंद करते हैं वो तेल ले लीजिएगा। तो आलू को हम मीडियम फ्लेम कर देते हैं गैस का और मीडियम फ्लेम पे इसे हम चार से पाँच मिनट तक अच्छे से फ्राई करेंगे, कलर चेंज होने तक। तब हम इसमें डाल देते हैं आधी छोटी चम्मच के करीब नमक, और नमक के साथ में जो आलू भूनते हैं ना उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो आलू का कलर चेंज हो गया है, आलू अच्छे से भून चुके हैं। तब हम इन्हें निकाल लेते हैं। और आप चाहे तो आलू को भूनने के टाइम में जैसे हम नमक डाले हैं उस जगह में आप हल्दी का पाउडर भी डाल सकते हैं, लेकिन हल्दी का पाउडर डाल देने से हल्दी जल जाते हैं तो फिर तेल का कलर चेंज हो जाता है, इसीलिए हम नहीं डाले हैं। तो यहाँ पे हम कुछ साबुत गरम मसाला डाल रहे हैं। अगर आपके पास गरम मसाला अवेलेबल नहीं है तो इन्हें आप स्किप कर दीजिएगा और सिर्फ तेज़ पत्ता और सूखा लाल मिर्च और जीरा के साथ में बनाइएगा। तो हम साबुत गरम मसाला में लिए हैं तीन से चार लौंग, तीन से चार kali mirch, सूखा लाल मिर्च, तेज़ पत्ता, आधी छोटी चम्मच जीरा, bari elaichi, दो choti elaichi भी डाले हैं, और एक से डेढ़ इंच के करीब दालचीनी का टुकड़ा डाले हैं। तो इन सभी का कलर हल्का सा चेंज हो गया था, तब हम इसमें डाल दिए हैं दो से तीन पिंच के करीब हींग। तो जो भी मसाला हम इसमें डाल रहे हैं, मसाला का लिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो इन सभी का कलर चेंज हो गया है थोड़ा सा, तब जो प्याज काट करके रखे हैं इसे हम डाल देते हैं और इन्हें डालने के बाद में प्याज को हम अच्छे से भून लेंगे, कलर जब तक इसका चेंज हो तब तक। तो इन सभी को भून लेते हैं। तो यहाँ पे हम गैस का फ्लेम थोड़ा सा हाई रखे हैं, मीडियम टू हाई रखिएगा और प्याज को कलर चेंज होने तक अच्छे से भून लीजिएगा। तो प्याज का कलर चेंज हो गया है, देख सकते हैं आप, प्याज भून गए हैं। तब हम इसमें जो काजू टमाटर सबका पेस्ट बना के रखे हैं उसे डाल देते हैं और इन्हें भी हम अच्छे से भून लेंगे, क्योंकि इसमें अदरक लहसुन और हरी मिर्च डाले हैं। तो इसे आप अच्छे तरह से भून लीजिएगा जब तक इसका कच्चापन का टेस्ट न निकल जाए तब तक। तो इन्हें भूनने में आपको तीन से चार मिनट का टाइम लगेगा और गैस का फ्लेम मीडियम टू हाई रखिएगा। मीडियम टू हाई फ्लेम पे मसाला सबको अच्छे से भून लीजिएगा। तो इन्हें थोड़ा सा हम भून लिए हैं। अब इसमें मसाला का पाउडर ऐड करते हैं। तो एक बड़े चम्मच हम धनिया का पाउडर लिए हैं, एक छोटे चम्मच जीरा का पाउडर है और काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाले हैं, एक चम्मच हल्दी पाउडर और नमक हम डाले हैं स्वाद अनुसार। अगर आप तीखा ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो यहाँ पे तीखा वाली लाल मिर्च भी ले सकते हैं। तो मसाला सबको हम डाल दिए हैं और इन्हें भी हम अच्छे से मिला देते हैं। मिलाते हुए दो मिनट तक हम और इन्हें भून लेंगे। और वीडियो देखते देखते आप यहाँ तक आ चुके हैं। रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हम ढक्कन बंद कर देते हैं और ढक्कन बंद करके हम इसे पाँच मिनट तक धीमी आंच पे मसाला को पकने देंगे। तो कोई भी सब्ज़ी अगर आप मसाला वाला बनाते हैं तो उसका मसाला बहुत ही अच्छे से भुनिएगा धीमी आंच पे, तो उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो ढक्कन बंद करके हम चार से पाँच मिनट तक मसाला को पका लिए हैं और मसाला जो है भून गए हैं अच्छे से, तेल सेपरेट हो गया है। तब इन्हें मिला दिए हैं हम एक बार अच्छे से। अब इसमें डाल देते हैं एक चम्मच के करीब कसूरी मेथी। तो कसूरी मेथी आपके पास अगर अवेलेबल हो तो ज़रूर ऐड कीजिएगा, टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो कसूरी मेथी हम ऐड कर दिए हैं और इन्हें मिला देते हैं। तो इन्हें मिला दिए हैं और अब हम इसमें डाल देते हैं दो बड़े चम्मच के करीब होममेड मलाई, जो कि घर में दूध लेते हैं उसके ऊपर में जो मलाई रहते हैं वही वाला मलाई है। इसे हम अच्छे से फेंट लिए हैं और फेंटने के बाद में इसमें हम ऐड कर दिए हैं। तो ढाबा और रेस्टोरेंट से जब भी हम लोग aloo dum ऑर्डर करते हैं तो वहाँ का aloo dum बहुत ही क्रीमी टेक्सचर वाली रहती है। तो उसमें यही चीज़ डाला जाता है, या तो दही या तो मलाई। तो दही हम नहीं डाल रहे हैं, दही से थोड़ा अलग टेस्ट हो जाता है, तो इसीलिए हम इसमें मलाई डाले हैं दो बड़े चम्मच के करीब। तो मलाई को हम अच्छे से मिला देते हैं। तो ये मलाई जो है वो पूरा ताज़ा फ्रेश था, आज ही का मलाई था। तो अगर दो दिन तीन दिन पुराना रहे तो मलाई को आप टेस्ट करके ऐड कीजिएगा, नहीं तो मसाला में डालने से फट जाएगा। अगर ताज़ा फ्रेश पूरा रहे तब तो बेस्ट है। तो इसे हम मलाई को मिलाने के बाद में दो से तीन मिनट तक कवर कर दिए थे और कवर करके मसाला को पका लिए हैं।
तो यहाँ पे मसाला का कलर आप देख सकते हैं और मन में सोच सकते हैं जो कितना टेस्टी ये aloo dum बन करके तैयार हुआ होगा। तो इन्हें मिला दिए हैं और अब हम इसमें आलू जो फ्राई करके रखे हैं उसे हम डाल देते हैं। तो आलू को हम 80 परसेंट तक कुक कर चुके हैं, इसे बस थोड़ा सा ही कुक करना है। तो आलू हम डाल दिए हैं, इन्हें मिला देते हैं अच्छे से। तो आलू मिल चुके हैं, अब हम इन्हें ढक्कन बंद करके तीन से चार मिनट तक पकने देते हैं और तीन से चार मिनट पकते हुए आलू को हो चुके हैं। तो इन्हें मिला देते हैं अच्छे से। अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो पानी आप जितना ग्रेवी पसंद हो उतना लीजिएगा, लेकिन ये जो है मसाला लिपटा हुआ ही aloo dum अच्छा लगता है। तो इसमें हम एक कटोरी पानी डाले हैं और इन्हें मिला देते हैं अच्छे से और फिर हम इसे ढक्कन बंद करके dum aloo को 10 से 12 मिनट तक पकने देंगे अच्छे से। तो dum aloo जितना अच्छा से पके रहेंगे उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये। तो इसे मसाला को अच्छे से मिला लीजिएगा। तो ग्रेवी यहाँ पे उबलने लगे हैं। अब हम इसमें डाल देते हैं एक छोटे चम्मच के करीब गरम मसाला पाउडर और इन्हें हम ढक्कन बंद करके 10 से 12 मिनट तक आलू का दम में दम देंगे। तो दम में तभी मज़ा आता है जब आलू का दम में आप दम दे इसे अच्छे से। तो ढक्कन बंद कर दिए हैं और यहाँ पे जो ढक्कन है, तो ये वाली जो ढक्कन है इसमें चारों तरफ से कहीं से भी स्टीम नहीं निकलते हैं। यहाँ पे ऊपर में जो छेद है इसमें से थोड़ा सा करके निकल रहे हैं। तो हम इनमें पेपर थोड़ा सा मोड़ करके इसमें डाल दीजिएगा इस तरीके से आप। और 10 से 12 मिनट तक इसे मीडियम फ्लेम पे, पूरा ही मीडियम फ्लेम पे दम दीजिएगा। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी aloo dum बन करके तैयार होते हैं। तो इसे हमें दम देते हुए 10 से 12 मिनट हो चुके हैं और aloo dum का कलर और टेक्सचर देख सकते हैं, बहुत ही ज़बरदस्त है। तो आप इन्हें एक बार ज़रूर बनाइएगा अपने घर में और जिन्हें भी खिलाइएगा आपके कुकिंग का दीवाने हो जाएंगे वो। तो इन्हें मिला देते हैं और मिलाने के बाद में हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। तो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट aloo dum बन करके तैयार हो चुके हैं। तो उम्मीद करते हैं ये रेसिपी आप सभी को अच्छी लगी होगी और रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब के साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा। आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप लोग वीडियो देख पाएंगे। तो इसमें हम थोड़ा सा धनिया का पत्ता डाल दिए हैं। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में। तो आप इन्हें ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा।